A very good afternoon to all of you. Friends, आज की वीडियो में हम ये जो हमारी एग्ज़ाम शीट आई है उसके बारे में जो कन्फ्यूज़न है, ख़ास तौर से ये जो English Literature की मैं बात कर रही हूँ, English Literature में इसमें नौ पेपर मेंशन है, तो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न है कि ये नाइन पेपर्स कैसे होंगे। सो थोड़ा सा आइए हम समझ लेते हैं कि ये हमारे हमें कौन-कौन से पेपर देने हैं। सो आपको पहले फर्स्ट ऑफ ऑल ये मालूम होना चाहिए कि आपका जो सिलेबस है एमए का वो रिवाइज़ हुआ है, और ये कब, ये जून जुलाई में आपका जो सिलेबस है वो न्यू सिलेबस आया है एमए का वो। सो इसमें जो पेपर, अ, एग्ज़ाम शीट है इसमें वही न्यू और ओल्ड दोनों, अ, पेपर के अकॉर्डिंग दी है। सो आपको ये मालूम होना, आपको मतलब कि ये चीज़ें मैं बताना चाह रही थी कि अगर आपके एग्ज़ाम में पुराना सिलेबस चल रहा है, ओल्ड सिलेबस चल रहा है, तो आपको वो पेपर्स देने हैं, और अगर आपके कॉलेज में new paper, sorry new syllabus चल रहा है इस समय, तो आपको न्यू पेपर के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम्स देने होंगे। सो आइए थोड़ा सा हम शीट देख लेते हैं। देखिए ये आपका M A English Literature first semester जो आपके पुराना सिलेबस है उसका सब्जेक्ट कोड क्या है, 501 फाइव, ये फ़र्स्ट सेमेस्टर का जो फर्स्ट पेपर है British poetry from Chaucer to the Romantics, Brit इसका जो कोर्स कोड है 501 है, 501। और British drama from Marlowe to Sheridan इसका जो कोर्स कोड है वो 502। जो पेपर थर्ड है ये आपका प्रोज है, ये British prose from Bacon to Hazlitt, इसका कोर्स कोड 503 है। और जो ये आपका पेपर फोर्थ है वो ये ब्रिटिश फिक्शन का है, फ्रॉम फील्डिंग टू हार्डी। ये जो चार पेपर हैं ये आपके ओल्ड, ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। और इसकी डेट क्या है ये आप देख लीजिए, उन्नीस एक दो हज़ार तेईस, इक्कीस एक दो हज़ार तेईस, चौबीस एक दो हज़ार तेईस और सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस। ये और इसका टाइमिंग 9:30 टू 11:30 है और ये फर्स्ट शिफ्ट में है। ये रहा हमारा पुराना सिलेबस और इसमें हमारे चार पेपर थे और साथ ही साथ एक प्रोजेक्ट वर्क था। और अगर हम देख लेते हैं कि हमारा जो न्यू सिलेबस आया है इसमें 5 पेपर्स हैं। सो ये जो जिस मतलब कि जिस कॉलेज में नया सिलेबस प्रिस्क्राइब्ड किया है उन, वहाँ न्यू सिलेबस चल रहा है, उनको न्यू पे-, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग पेपर देना है। वहीं जहाँ पे मतलब न्यू सिलेबस नहीं चल रहा है, अभी भी ओल्ड सिलेबस चला रहे हैं, वहाँ आपको ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग एग्जाम्स देने हैं। सो ये आप, ये जो आपका न्यू सिलेबस है इसमें भी ये जो 5 पेपर हैं इसका कोर्स कोड ही अलग है, 505, 506, 507, 508 और 509। 1 2 3 4 5, हाँ सो, ये जो आपका और जो आपका न्यू सिलेबस है इसमें भी पाँच पेपर है और डेट जो दोनों की है वो सेम है। आप देखिए जो आपकी डेट है, सॉरी फाइव ज़ीरो नाइन, हाँ ये जो आपकी डेट है एग्ज़ाम की ये दोनों सेम है। तो आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है कि आपको इंग्लिश में नौ पेपर देने हैं, आपको पेपर फोर ही देने हैं। बस फ़र्क इतना है कि आपका आपके अगर कॉलेज में पुराना सिलेबस चल रहा है तो आप पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम्स देंगे, और अगर ये मतलब कि ऊपर वाला पेपर आपका रहेगा, क्योंकि आप जो प्रिपरेशन तो आपने <laughs> उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग की होगी ना जो आपके कॉलेज में चल रहा है, चाहे वो न्यू हो चाहे ओल्ड हो। सो ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए कि आपका जो एग्ज़ाम्स है इंग्लिश का फ़र्स्ट सेमेस्टर का नाइनटीन, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी सेवेंथ को है, और चाहे ये ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग हो या न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग हो, एग्ज़ाम की जो डेट है वो सेम है और जो टाइमिंग है वो भी सेम है। सो I think आपका जो भी डाउट होगा रिगार्डिंग एग्जामिनेशन और ये एग्जामिनेशन शीट के रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट होंगे वो क्लियर हो गए होंगे। Okay, thank you, thank you so much.